हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको Dpharm सेकेंड ईयर का सब्जेक्ट बायोकेमिस्ट्री, जिसका chapter number first nucleic acid के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अगर आपने प्रीवियस वाले चैप्टर नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से जाकर प्रीवियस वाले चैप्टर को आप पढ़ सकते हैं। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर दिया करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया करो। और दोस्तों, अपने कॉलेज ग्रुप में भी वीडियो को शेयर कर दिया करो, जिससे आपके जो फ्रेंड हैं वह हिंदी इंग्लिश मिक्स के नोट्स को तैयार कर पाएँ। हम इस चैप्टर में न्यूक्लिक एसिड के बारे में बात करेंगे और जो भी आपके सिलेबस के अंदर टॉपिक दिया गया है उन टॉपिक को कवर करेंगे। तो बात करते हैं सबसे पहले chapter number five nucleic acid. तो न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं, सबसे पहले हमने इसका इंट्रोडक्शन बताया है कि न्यूक्लिक एसिड होते क्या हैं। दोस्तों, सेल के अंदर पाए जाने वाले ऑर्गेनिक सब्सटेंस, यानी जो सेल होती है उसके अंदर जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस पाए जाते हैं उनको कहा जाता है न्यूक्लिक एसिड। और न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं वे किस प्रकार से बनते हैं, यानी जब बहुत से न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं उनको मिला दिया जाता है तब न्यूक्लिक एसिड का निर्माण हो जाता है। यानी जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं उनको जब मिलाते जाते हैं, यानी जब एक न्यूक्लियोटाइड फिर उसके बाद दो न्यूक्लियोटाइड और उसके बाद उनको मिलाते जाते हैं तो आपका जो न्यूक्लिक एसिड होता है उसका निर्माण हो जाता है। उसी प्रकार से जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं वह डीएनए और RNA से मिलकर बनते हैं। यानी न्यूक्लियोटाइड किससे मिलकर बनते हैं, डीएनए और RNA से मिलकर बनते हैं। और जो आपके न्यूक्लिक एसिड होते हैं वह आपके न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने होते हैं। और जो आपके न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं वह जेनेटिक इन्फॉर्मेशन का भी ट्रांसफ़र करते हैं। यानी अगर कोई भी इंफॉर्मेशन है माता पिता से उनके बच्चों में जाती है तो वह न्यूक्ली जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं उसी की सहायता से जाती है। और प्रोटीन के सिंथेसिस में भी जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं वह बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो दोस्तों, आपने क्या देखा कि न्यूक्लिक एसिड होता क्या है। सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन देखा कि न्यूक्लिक एसिड क्या होता है। तो देखिए, एक बार दोबारा से आपको बता रहे हैं, सेल के अंदर जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस पाया जाता है उसको न्यूक्लिक एसिड कहा जाता है। और जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं वह न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने होते हैं। और न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं वह डीएनए और RNA से मिलकर बनता है। और न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं जेनेटिक इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफ़र करते हैं और प्रोटीन सिंथेसिस में भी बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं। तो इतना इंट्रोडक्शन हो गया आपका न्यूक्लिक एसिड का। फिर बात करते हैं कंपोनेंट ऑफ न्यूक्लियोटाइड, यानी जो न्यूक्लियोटाइड के कंपोनेंट्स होते हैं उसके बारे में बात करेंगे कि न्यूक्लियोटाइड जो होता है वह किन चीज़ों से मिलकर बना होता है, उसके बारे में बात करनी है। तो दोस्तों, सबसे पहले क्या है, न्यूक्लियोटाइड्स होते क्या हैं। देखिए, न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लिक एसिड की संरचनात्मक इकाई होती है, यानी संरचनात्मक यानी न्यूक्लिक एसिड का बेस होता है, यानी जिससे न्यूक्लिक एसिड यानी बनता है।
यानी जिनको मिलाने पर न्यूक्लिक एसिड बनता है, वह आपके न्यूक्लियोटाइड होते हैं और बहुत से सेलुलर फंक्शन भी करता है। जो न्यू न्यूक्लियोटाइड होता है यह बहुत ज़्यादा सेलुलर फंक्शन भी करता है, यानी हमारी बॉडी के जो फंक्शन होते हैं, सेल के फंक्शन होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जैसे मेटाबॉलिक जो रिएक्शन होती हैं उसमें न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं वे बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और उसके बाद न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं उनका एक चार्ट बनाया है हमने कि न्यूक्लियोटाइड किन से मिलकर बने होते हैं और इनके स्ट्रक्चर को भी हम दिखाएंगे। तो दोस्तों जो आपका न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वह थ्री टाइप से मिलकर बने होते हैं। उसमें फॉस्फेट ग्रुप होता है, यानी पी, उसके बाद उसको डबल बॉन्ड ओ के साथ ऐड कर दिया, उसके बाद और थ्री और ओ उसमें ऐड कर दिए। तो दोस्तों ये होता है फॉस्फेट ग्रुप। तो जो आपका न्यूक्लियोटाइड होता है ये सबसे पहले फॉस्फेट ग्रुप इसमें लगा होता है और उसके बाद जो आपके पेंटोज शुगर यानी जो डीएनए होते हैं और जो RNA होते हैं, इसमें पेंटोज शुगर के अंदर दो चीज़ें आती हैं, दो शुगर आते हैं, एक आता है डीएनए और एक आता है RNA. तो डीएनए क्या होता है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं, और उसके बाद RNA राइबो न्यूक्लिक एसिड होते हैं। तो दोस्तों जो पेंटोज शुगर होता है वह दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, उसके अंदर डीएनए होता है और RNA होता है। और देखिए आपके सामने एक स्ट्रक्चर भी हमने लगाया है, देखिए उसमें लिखा हुआ है डी डीऑक्सीराइबोज यानी डीएनए का स्ट्रक्चर बना हुआ है और RNA का स्ट्रक्चर बना हुआ है। RNA और डीएनए के स्ट्रक्चर को आप कैसे पहचानेंगे? जो आपका RNA का स्ट्रक्चर होता है उसमें नीचे की तरफ देखिए यहाँ पर OH लगा होता है, और जो आपका डीऑक्सीराइबोज यानी आपका जो डीएनए का स्ट्रक्चर होता है उसमें नीचे की तरफ H लगा होता है, OH नहीं लगा होता है। तो जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं वह आपके पेंटोज ग्रुप उसमें ऐड होगा। उसके बाद जो आपके पेंटोज शुगर दो टाइप के होते हैं, डीएनए और RNA, उसमें वह स्ट्रक्चर होंगे। और उसके बाद नाइट्रोजिनस बेस यानी नाइट्रोजिनस बेस भी इसके अंदर होते हैं, जो आपका न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर होता है। इसके अंदर न्यूक्लि जो आपके नाइट्रोजिनस बेस कौन कौन से होते हैं, एडिनिन, गुआनिन, थाइमिन और साइटोसिन, यूरेसिल, ये पांच प्रकार के इसमें नाइट्रोजिनस बेस प्रेजेंट होते हैं। और हमने पांचों के स्ट्रक्चर का एक क्लिप लगाई हुई है, आप देख सकते हैं। देखिए एडिनिन का स्ट्रक्चर है, गुआनिन, थाइमिन, साइटोसिन और यूरेसिल का स्ट्रक्चर इसके अंदर प्रेजेंट होता है। और दोस्तों फिर बात करते हैं इसके जो आपका यानी जो डीएनए और RNA होता है, यानी जो आपका डीएनए शुगर होता है और जो RNA शुगर होता है, इनको भी मिलाया जाता है इसी के अंदर न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर के अंदर। नाइट्रोजिनस बेस भी प्रेजेंट होता है कोई ना कोई, और उसके बाद फॉस्फेट ग्रुप भी इसके अंदर प्रेजेंट होता है।
तो ये आपका हो गया न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर, यानी किस प्रकार से उनका क्लासिफिकेशन होता है न्यूक्लियोटाइड का, उसको हमने दिखाया है। एक बार आप फिर से फिगर को देख सकते हैं, जो आपके डीएनए और RNA के फिगर हैं भाई आपके इस प्रकार से हैं। अगर आप अपने नोटबुक में बनाना चाहें इनको बना भी सकते हैं, अगर नहीं बनाना चाहें तो ना भी बना सकते हैं। और जो आपके एडिनिन, गुआनिन, थायमिन और साइटोसिन और यूरेसिल के जो स्ट्रक्चर होते हैं उनके भी स्ट्रक्चर हमने लगाए हैं। और दोस्तों जो आपका RNA होता है, RNA के अंदर यूरेसिल प्रेजेंट होता है, उसके अंदर थायमिन प्रेजेंट नहीं होता है जो आपका RNA होता है। और DNA के अंदर केवल थायमिन प्रेजेंट होता है, यानी आपके थ्री तो कॉमन होते हैं, जो आपके एडिनिन हो गया, गुआनिन हो गया और साइटोसिन, ये तीन प्रकार के नाइट्रोजनस जो बेस होते हैं वह डीएनए के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं और RNA के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं। लेकिन जो आपके थायमिन और जो यू, आपके यूरेसिल है, यूरेसिल किसके अंदर केवल पाया जाता है? RNA के अंदर। जो RNA शुगर होता है उसके अंदर यूरेसिल केवल पाया जाता है, और जो आपका डीएनए होता है उसके अंदर केवल थायमिन पाया जाता है, यूरेसिल डीएनए के अंदर नहीं पाया जाता है और थायमिन RNA के अंदर नहीं पाया जाता है। अगर आपका मल्टीपल चॉइस वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि RNA के अंदर यूरेसिल पाया जाता है या नहीं पाया जाता है, तो इस प्रकार से आप इसको देख सकते हैं। और फिर बात करते हैं दोस्तों, आपका एक टॉपिक है नाइट्रोजीनस बेस, यानी जो आपका नाइट्रोजीनस बेस होता है वह टू टाइप का होता है जो नाइट्रोजीनस बेस होते हैं, यानी जो आपके फाइव प्रकार के हमने स्ट्रक्चर बताए हुए हैं, जो आपको एडिनिन, गुआनिन, थायमिन, साइटोसिन और यूरेसिल, इनको भी डिवाइड किया गया है। तो उसके बारे में यानी जो आपका सिलेबस है उसमें आपके पूछे गए प्यूरिन्स और पायरिमिडीन, इनके बारे में बात करनी है। तो ये आपके नाइट्रोजीनस बेस के अंदर आते हैं। तो जो नाइट्रोजीनस बेस होता है वह टू टाइप का होता है, एक होता है प्यूरिन्स और एक होता है आपका पायरिमिडीन। तो दोस्तों प्यूरिन क्या होते हैं और पायरिमिडीन क्या होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो अभी हमने आपको स्ट्रक्चर दिखाए हैं, एडिनिन और गुआनिन के स्ट्रक्चर दिखाए हैं, साइटोसिन, थायमिन और जो यूरेसिल है उनके भी स्ट्रक्चर हमने दिखाए हैं। तो प्यूरिन क्या होते हैं, इसमें कार्बन नाइट्रोजन की टू रिंग होती हैं, यानी जो आपका प्यूरिन्स होते हैं इनके अंदर कार्बन और नाइट्रोजन की टू रिंग लगी होती है, यानी दो रिंग लगी होती हैं, जिसमें से एक सिक्स मेंबर्ड रिंग होती है और दूसरी फाइव मेंबर्ड रिंग होती है। देखिए दोस्तों जो एडिनिन का स्ट्रक्चर है इसमें एक आपकी यानी सिक्स मेंबर्ड रिंग लगी हुई है और उसके बाद एक फाइव मेंबर्ड रिंग ऐड है, तो इसलिए ये आपका एग्जाम्पल हो गया प्यूरिन्स का। और प्यूरिन्स की डेफिनेशन है यानी कार्बन नाइट्रोजन की टू रिंग लगी होंगी और उसके बाद एक उसमें से सिक्स मेंबर्ड रिंग लगी होगी और एक फाइव मेंबर्ड रिंग लगी होगी। और जो आपके पायरिमिडीन होते हैं, पायरिमिडीन क्या होते हैं, देखिए दोस्तों यह सिक्स मेंबर्ड कार्बन नाइट्रोजन की रिंग होती है, यानी यह भी आपकी सिक्स मेंबर्ड कार्बन और नाइट्रोजन की रिंग होती है, जिसकी फर्स्ट और थर्ड पोजीशन पर एन लगा होता है। जो आपका यानी इसमें सिक्स मेंबर्ड की कार्बन नाइट्रोजन की एक ही रिंग होती है और इसकी जो फर्स्ट और थर्ड पोजीशन होती है जिस पर एन लगा होता है। और पायरिमिडिन के एग्जाम्पल क्या है? साइटोसिन इसका एग्जाम्पल है, थायमीन इसका एग्जाम्पल है और यूरेसिल आपके पायरिमिडिन के एग्जाम्पल हो गए। तो दोस्तों ये आपका होता है नाइट्रोजिनस बेस। और उसके बाद जो आपका पेंटोज शुगर है उसके बारे में हमने आपको स्ट्रक्चर दिखाई दिए हैं और जो फॉस्फेट ग्रुप होता है उसका भी हमने अभी क्लासिफिकेशन में पीछे स्ट्रक्चर बनाया हुआ था। उसके बाद बात करते हैं आपके सिलेबस के अंदर टॉपिक है कंपोनेंट ऑफ न्यूक्लियोसाइड, यानी न्यूक्लियोसाइड के क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं उसके बारे में बात करना है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। और उसके बाद डीएनए के बारे में बात करेंगे और उसके बाद RNA के बारे में बात करेंगे, जो इसके फंक्शन होंगे उनके बारे में बात करेंगे। और चैप्टर नंबर 5 आपका बहुत छोटा है, इसको हम इसी वीडियो में पूरा कंप्लीट कर देंगे। तो दोस्तों कंपोनेंट ऑफ न्यूक्लियोसाइड यानी न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, अभी हमने आपको बताया था न्यूक्लियोटाइड यानी जिसमें फॉस्फेट ग्रुप ऐड होता है, पेंटोज शुगर होता है और नाइट्रोजिनस बेस लगा होता है, उस स्ट्रक्चर को कहा जाता है न्यूक्लियोटाइड, उनको न्यूक्लियोटाइड्स कहा जाता है। और इसके बाद न्यूक्लियोसाइड क्या होते हैं, यानी जब पेंटोज शुगर और नाइट्रोजिनस बेस को ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के द्वारा आपस में जोड़ दिया जाता है तब वह आपका होता है न्यूक्लियोसाइड। यानी दोस्तों इसमें जो फॉस्फेट ग्रुप होता है वह नहीं लगा होता है, न्यूक्लियोसाइड में फॉस्फेट ग्रुप नहीं लगा होता है, यानी आपके पेंटोज शुगर इसमें लगे होते हैं और नाइट्रोजिनस बेस लगे होते हैं। तो नाइट्रोजिनस बेस और पेंटोज शुगर को जब जोड़ दिया जाता है ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के द्वारा तो दोस्तों यह आपका होता है न्यूक्लियोसाइड। तो इसके बारे में आप बात कर सकते हैं, यानी न्यूक्लियोसाइड क्या होते हैं और न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं। इसमें कभी-कभी डिफरेंस आ सकता है, कभी-कभी क्लास में कोई पूछता है यानी आपके न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं और न्यूक्लियोसाइड क्या होते हैं। तो जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं उसमें आपके फॉस्फेट ग्रुप लगे होते हैं और पेंटोज शुगर लगा होता है, नाइट्रोजिनस बेस लगा होता है। लेकिन जो न्यूक्लियोसाइड होते हैं उसमें फॉस्फेट ग्रुप नहीं लगा होता है, पेंटोज शुगर उसमें लगा होता है और जो आपके नाइट्रोजिनस बेस होते हैं उनको ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के द्वारा जोड़ दिया जाता है, तब वह आपके होते हैं यानी न्यूक्लियोसाइड। फिर दोस्तों बात करते हैं जो आपका डीएनए यानी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जो होते हैं उनके बारे में बात करना है। और आपके यानी सिलेबस के अंदर वाटसन और क्रिक मॉडल पूछा गया है तो उसके बारे में भी बात करेंगे। यानी इसके स्ट्रक्चर को आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं, लेकिन अगर नहीं बनाना चाहते हैं तो एग्जाम में इसका स्ट्रक्चर ज़्यादा नहीं पूछा जाता है। तो दोस्तों डीएनए यानी deoxyribo nucleic acid, DNA pentose sugar यानी डीऑक्सीराइबोज और nitrogenous base cytosine, guanine, adenine, thymine, क्योंकि इसके अंदर यूरेसिल नहीं प्रेजेंट होता है। यानी डीएनए आपका किस प्रकार से निर्माण होता है, यानी जो आपके डीऑक्सीराइबोज होते हैं, यानी पेंटोज शुगर के डीऑक्सीराइबोज होते हैं जो, यानी जो शुगर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको ऐड किया जाता है, और जो नाइट्रोजीनस यानी जिनके चार कंपाउंड यानी साइटोसिन, गुआनिन, एडिनिन, थाइमिन, इनको जब मिला दिया जाता है तब डीएनए का निर्माण हो जाता है। जो आपका डीएनए होता है इस प्रकार से बनता है, नाइट्रोजनस बेस इसमें ऐड होता है और पेंटोज शुगर इसमें लगे होते हैं, तो वह आपका होता है डीएनए का स्ट्रक्चर। तो दोस्तों बात करते हैं डीएनए के स्ट्रक्चर के बारे में कि डीएनए का जो स्ट्रक्चर होता है वह किस प्रकार का होता है। तो दोस्तों डीएनए का स्ट्रक्चर हमने एक स्क्रीन लगाई हुई है जिसमें RNA का स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट है और डीएनए का स्ट्रक्चर भी प्रेजेंट है। तो दोस्तों ये आप अपनी अगर नोटबुक में बनाना चाहें तो बना सकते हैं, लेकिन आप अपनी नॉलेज के लिए इसको केवल देख सकते हैं। तो दोस्तों जो आपका डीएनए का स्ट्रक्चर होता है इसमें टू कॉइल यानी यानी जो कुंडली होती हैं, यानी ये राउंड शेप में गई हुई हैं जो आपका डीएनए वाले स्ट्रक्चर में है, ये आपकी टू कॉइल होती हैं। इसमें दो कॉइलें प्रेजेंट होती हैं और इसमें जो आपके यानी जो इसमें कंपाउंड ऐड होते हैं किस प्रकार से ऐड होते हैं, इसमें आपका जो एडिनिन होता है वह आपका थाइमिन से ऐड होता है और जो गुआनिन होता है वह आपका जो ऐड होता है वह साइटोसिन से ऐड होता है। यानी जो एडिनिन होता है उसको थाइमिन के द्वारा ऐड कर दिया जाता है और जो गुआनिन होता है वह साइटोसिन के द्वारा साइटोसिन से ऐड होता है। इसी प्रकार को उनको ऐड करते जाएंगे तो आपका स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो जाता है डीएनए का स्ट्रक्चर। यानी आप डीएनए के स्ट्रक्चर को देख सकते हैं, इसमें देखिए टू कॉइल गई हुई है और इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट होती है। यानी इसके अंदर अंदर जो कंपाउंड ऐड होते हैं जो आपके यानी एडिनिन, थायमिन और जो आपके गुआनिन होते हैं, साइटोसिन होते हैं, ये आपके हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा यानी जुड़े होते हैं। दोस्तों जब इनको ऐड करते रहेंगे तो उसके बाद डीएनए का स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो जाएगा। तो आपके यानी सिलेबस के अंदर टॉपिक पूछा गया है बेटसन और क्रिक मॉडल, यानी स्ट्रक्चर के, यानी उसका जो स्ट्रक्चर है डीएनए का स्ट्रक्चर, तो जो आपके बेटसन एक वैज्ञानिक थे उन्होंने क्या बताया था और क्रिक मॉडल उन्होंने क्या दिया था। तो दोस्तों the structure of DNA has the following characteristic. जो आपका डीएनए का स्ट्रक्चर होता है उसकी कई विशेषताएं होती हैं। पहला हमने पॉइंट लिखा है इसमें डबल स्टैंडर्ड जो आपके होते हैं हेलिक्स, यानी इसमें टू स्टैंडर्ड हेलिक्स ऐड होते हैं, यानी इसमें टू कॉइल प्रेजेंट होती हैं जो दोनों कॉइल होती हैं वह आपकी ए और टी से ऐड होंगी, एडिनिन थाइमिन से ऐड होंगी और जो आपकी गुआनिन होती है वह साइटोसिन के द्वारा ऐड होती हैं। इन्होंने ये बताया था, जो आपके वैज्ञानिक थे क्रिक और वैटसन थे, उन्होंने बताया था इस मॉडल को, यानी डबल स्टैंडर्ड हेलिक्स इसमें प्रेजेंट होगा। और सेकंड क्या है इसमें, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बिटवीन डीएनए जो आपके स्टैंडर्ड्स होते हैं। तो दोस्तों जेम्स वैटसन जो आपके थे और फ्रांसिस क्रिक थे, यानी इन्होंने एक्सरे विवर्तन के द्वारा, यानी जो विवर्तन होता है, प्रकाश का विवर्तन होता है, उसके द्वारा इन्होंने किरणें डाली और उसके बाद इन्होंने पता किया कि जो आपका डीएनए का स्ट्रक्चर होता है इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट होती है। जो आपका डीएनए का स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट होती है। तो दोस्तों थ्योरी को आप इतना डिफाइन कर सकते हैं और एग्जाम में आपका यानी स्ट्रक्चर नहीं पूछा जाता है, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए हमने स्ट्रक्चर को दिखा दिया कि जो डीएनए का स्ट्रक्चर होता है वह किस प्रकार का होता है और उसी प्रकार से जो आपका RNA का स्ट्रक्चर होगा उसको भी हम बताएंगे। तो दोस्तों फंक्शन ऑफ डीएनए यानी डीएनए के फंक्शन क्या-क्या होते हैं, इसमें पहला पॉइंट लिखा है हमने जेनेटिक इंफॉर्मेशन। डीएनए का वर्क होता है कि जेनेटिक इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करना, यानी माता-पिता की जो इंफॉर्मेशन होती है, जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है, उन वह उनके बच्चों तक पहुंचाना, यह डीएनए का वर्क होता है। और उसके बाद जो इसका सेकंड पॉइंट है, प्रोटीन सिंथेसिस की है, जो इंफॉर्मेशन होती है वह डीएनए के द्वारा प्राप्त होती है। जो प्रोटीन की सिंथेसिस होती है हमारी बॉडी के अंदर, उसकी जो भी इंफॉर्मेशन है वह डीएनए के द्वारा प्राप्त होगी और न्यू सेल के निर्माण में अपना रोल प्ले करते हैं जो डीएनए होते हैं। और RNA के निर्माण में भी डीएनए का बहुत ज़्यादा यानी योगदान होता है। और डीएनए फिंगरप्रिंट, जब डीएनए फिंगरप्रिंट ली जाती है, यानी जब किसी का मर्डर हो जाता है या कुछ भी हो जाता है तब उसमें फिंगरप्रिंट ली जाती है, तो ये डीएनए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करता है फिंगरप्रिंट लेने में। तो दोस्तों इस प्रकार से आप डीएनए के बारे में देख सकते हैं। और उसके बाद बात करते हैं RNA क्या है। RNA का स्ट्रक्चर हमने लगाया हुआ है, यानी जो आपका डीएनए का स्ट्रक्चर था उसी के साथ में ही हमने RNA का स्ट्रक्चर लगाया है। यानी जो आपकी एक कॉइल हो गई, यानी डीएनए में टू कॉइल प्रेजेंट होती हैं, उसकी एक कॉइल को कहा जाता है RNA. तो RNA में क्या होता है, RNA के बारे में बात करते हैं। जो आपका RNA होता है सेल के अंदर डीएनए से दस गुना ज़्यादा प्रेजेंट होता है। जितना डीएनए प्रेजेंट होगा सेल के अंदर उससे ज़्यादा RNA प्रेजेंट होगा, यानी टेन गुना ज़्यादा प्रेजेंट होगा, क्योंकि RNA का ज़्यादा सेलुलर फंक्शन परफॉर्म करता है। जो आपका RNA होता है वह सेलुलर फंक्शन जो होते हैं बहुत ज़्यादा परफॉर्म करता है, इसलिए यह हमारी सेल के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है जो RNA होता है। और RNA कितने टाइप के होते हैं उनके हमने टाइप लिखे हैं और उसके बाद RNA के फंक्शन को भी हमने डिफाइन किया है। तो दोस्तों RNA थ्री टाइप के होते हैं, एक होता है आर RNA जिसको कहते हैं राइबोसोमल RNA, और उसके बाद एक होता है टी टी RNA यानी ट्रांसफ़र RNA, और उसके बाद एक होता है M R N A messenger RNA. तो दोस्तों जो राइबोसोमल RNA होते हैं, जो ट्रांसफ़र RNA होते हैं और जो मैसेंजर RNA होते हैं, यह हमारी बॉडी में जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसको एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। और RNA की संरचना काफ़ी हद तक DNA के समान होती है, क्योंकि दोस्तों DNA की संरचना और RNA की संरचना दोनों एक समान होती है, लेकिन जो DNA होता है उसके अंदर टू कॉइल प्रेजेंट होती हैं और जो RNA होता है उसके अंदर ओनली एक ही कॉइल प्रेजेंट होती है, उसको हमने अभी दिखाया है। जो आपका एग्ज़ाम होता है उसमें ये वाला चैप्टर बहुत कम पूछा जाता है, कभी-कभी एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों इसमें आपका क्या, हमने न्यूक्लियोटाइड वाला जो क्लासिफिकेशन बताया उसके बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आप उसको ध्यान से पढ़ सकते हैं। और इसकी हम थ्योरी जो बताए हैं, जो RNA की थ्योरी बताएँ और उसके बाद जो आपको यानी जो भी आपके DNA की थ्योरी थी उसको हमने डिफाइन किया, तो दोस्तों उसको भी आप पढ़ सकते हैं। और इसके स्ट्रक्चर को अगर आप बनाना चाहें तो एक बार बनाकर देख लेंगे, तो अगर आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो आप उसको लिख सकते हैं। तो जो RNA होता है इसका क्या वर्क होता है, देखिए ये जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में भी हेल्प करता है और अमीनो एसिड को ट्रांसफ़र करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जो अमीनो एसिड होते हैं, यानी प्रीवियस वाले चैप्टर में हमने पढ़ाया भी है कि अमीनो एसिड क्या होते हैं, तो अमीनो एसिड को ट्रांसफ़र करने का वर्क भी RNA का होता है। और जो RNA होता है इसकी फुल फॉर्म हमने बताई है, राइबो Nucleic acid होता है RNA का। तो दोस्तों इस प्रकार से RNA के बारे में आप पढ़ सकते हैं, यानी RNA कितनी मात्रा में ज़्यादा प्रेजेंट होता है, टेन गुना ज़्यादा हमारी सेल के अंदर प्रेजेंट होता है DNA की तुलना में। और RNA के टाइप क्या-क्या होते हैं, थ्री टाइप के RNA होते हैं, कुछ इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करते हैं, कुछ मैसेज लाने का वर्क करते हैं। और उसके बाद जो आपका RNA की संरचना होती है यानी जो स्ट्रक्चर होता है वह DNA के बिल्कुल समान होता है और इसके फंक्शन को डिफाइन कर देना है। तो दोस्तों आपका ये बहुत छोटा सा चैप्टर था जिसको एक ही वीडियो में हमने कवर कर लिया और जो भी आपके सिलेबस के अंदर टॉपिक थे उनको हमने कवर कर लिया। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।